Hello everyone, I hope you are doing well. अभी हम प्रॉब्लम 23 करने जा रहे हैं from solid state physics by M A Wahab, chapter one है उसका, ठीक है। तो रिक्वेस्टेड वीडियो है और इससे पहले भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हम कर चुके हैं, उनको आप फाइंड आउट कर सकते हैं solid state physics one playlist में। Solid state physics two playlist भी है, वहाँ पे भी डिफरेंट प्रॉब्लम्स अपलोडेड हैं। अगर वो टॉपिक्स अगर जो आप ढूंढ रहे हैं अगर आपको वन में नहीं मिल रही तो टू में मिल जाएंगी। सो, अगर नहीं मिलती फिर भी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, I will direct you there. So अभी स्टेटमेंट देखते हैं और देखते हैं कि मसला क्या है। सो द प्रॉब्लम सेज कि calculate the lengths of intercepts, ठीक है। हमने इंटरसेप्ट्स की लेंथ्स का मतलब होता है कि ऑंगस्ट्रम यूनिट्स में हमने उनको फाइंड आउट करना है। जैसे लेंथ होती है ना, आप बताते हो कि लेंथ क्या है, तो इंटरसेप्ट्स की लेंथ्स को हमने बताना है। और इंटरसेप्ट्स होते हैं प्लेन्स के, तो कौन से प्लेन्स यहाँ पे वो बता रहे हैं कि made by the planes of Miller indices one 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 and one two three. तो ये टू प्लेन्स हैं और इन टू प्लेन्स के इंटरसेप्ट्स फाइंड आउट करने हैं, इसके भी फाइंड आउट करने हैं और इसके भी फाइंड आउट करने हैं। डिफरेंट मतलब ये दो अलग अलग प्लेन्स हैं, दोनों के लिए सेपरेटली फाइंड आउट करने हैं प्लेन्स के इंटरसेप्ट्स, उनकी लेंथ्स। और ये बेरियम क्लोराइड डाइक्लोराइड क्रिस्टल है विद परमेटिव ट्रांसलेशनल vectors. तो ये परमेटिव ट्रांसलेशनल vectors गिवन हैं, ठीक है, जो कि आपको ज़रूरत होते हैं। If both the planes cut and intercept one seven point one five angstrom along the z axis, तो z axis का उन्होंने इंटरसेप्ट बताया हुआ है, दोनों का सिमिलर है, ठीक है। Both the plane cut and intercept, दोनों का जो z इंटरसेप्ट है सिमिलर है और वो इसके इक्वल है, वो हमें बता दिया गया है। हमने x और y इंटरसेप्ट को फाइंड आउट करना है, दोनों का अलग अलग से फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे हम जैसे फाइंड आउट करते होते थे मिलर इंडिसेस, उसका प्रोसेस हमने इन्वर्स करना है, मतलब उल्टाना है। और उसमें आपने जहन में रखना है सबसे पहले कि रफ़ वर्क में आप अपने जहन करने के लिए कि मतलब आप स्टेप्स को प्रॉपरली फॉलो करें और कोई मिस्टेक ना हो, उसके लिए आपने लिखना है कि मिलर इंडिसेस फाइंड आउट करने के लिए आप क्या क्या प्रोसेस करते होते थे इंटरसेप्ट्स पे, ठीक है। तो यहाँ पे मिलर इंडिसेस गिवन हैं तो उनसे हमने इंटरसेप्ट्स को निकालना है, तो हम वो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले जो आपकी इंटरसेप्ट्स की लेंथ होती थी, लेंथ्स होती थी, उनको आप डिवाइड करते होते थे परमेटिव जो लैटिस vectors हैं ना उनकी लेंथ से, ठीक है, जो यहाँ पे आपको गिवन है ए बी सी की फॉर्म में। तो आप डिवाइड करते थे तो यहाँ पे आपको उसके प्रोसेस को इन्वर्स करने के लिए यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इन तीनों लेंथ्स को इंडिसेस से, ठीक है। तो मतलब इन प्रोसेसेस को हम इन्वर्स करते जाएंगे। दूसरा क्या करते होते थे कि रेसिप्रोकल लेते होते थे, ठीक है, इन्वर्स लेते होते थे आ, फिर इंटरसेप्ट्स का।
थर्ड क्या करते होते थे? एलसीएम इफ़ेक्ट होता था। मतलब जो अगर फ्रैक्शंस आ गए हैं तो आपने एलसीएम को ख़त्म करना एलसीएम से उसको मल्टीप्लाई हम करते होते थे ताकि फ्रैक्शन ख़त्म हो जाए। तो ये प्रोसेस करते हुए जिसमें हम मिलर इंडिसेस से इंटरसेप्ट्स की तरफ आते हैं तो इसमें आपने जो प्रोसेस को रिवर्स करने का पैटर्न है उसको जहन में रखना है, वो भी रिवर्स होगा। मतलब पहले जो हम पहले काम करते थे डिवाइड करते थे परमिटिव लेंस से तो यहाँ पे ये वाला ऑपरेशन नलीफाई करना ये मतलब बाद में होगा और ये जो बाद में काम था वो पहले हम यहाँ पे करेंगे। सो सबसे पहले जो हम ऑपरेशन नलीफाई करेंगे वो रेसिप्रोकल ऑफ इंटरसेप्ट्स इसको नलीफाई करेंगे, फिर हम ये वाला ऑपरेशन नलीफाई करेंगे और एंड पे एलसीएम इफेक्ट्स को देख लेंगे अगर वो ज़रूरत हुए उनको ख़त्म करना या नहीं, ठीक है। तो एलसीएम इफेक्ट्स वाली हमें हिंट्स चाहिए होते हैं और वो हिंट हमें मिलेगा यहाँ पे, जैसे इन्होंने जी इंटरसेप्ट हमें दिया हुआ है तो उस इंफॉर्मेशन से हमें पता चलेगा, ठीक है। तो रेसिप्रोकल ऑफ इंटरसेप्ट्स लेने के बाद एलसीएम इफेक्ट्स को भी ख़त्म किया जा सकता है, सेकंड में इसको भी प्रोसेस किया जा सकता है जैसे यहाँ पे है, लेकिन ये वाला इतना इसका पैटर्न मैटर नहीं करता, ठीक है। सबसे पहले आपने हमेशा रेसिप्रोकल ऑफ इंटरसेप्ट्स वाला प्रोसेस जो है उसको नलीफाई करना है, उसके बाद जो है इन दोनों में से जो भी आप पहले करना चाहते हैं वो, तो मैं प्रेफर करती हूँ इसको पहले एंड then इसको, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस प्रोसेस को नलीफाई करेंगे, रिवर्स करेंगे, फिर इसको, और फिर लास्ट में एलसीएम ऑफ एक्स को हम देख लेंगे। तो इस पैटर्न को आपने याद रखना है। तो फर्स्ट हम वन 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 जो प्लेन है उसको कंसिडर करते हैं। सो सबसे पहला जो प्लेन है वो वन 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 है, इसके हमने करस्पॉन्डिंगली इंटरसेप्ट्स फाइंड आउट करने हैं। तो जैसे मैंने बताया था, सबसे पहले हम इसके रेसिप्रोकल का इफ़ेक्ट ख़त्म करेंगे, फिर परमिटिव लेंस से इसको डिवाइड करेंगे, एंड आफ्टर that अगर नीडेड हुआ तो हम उसके एलसीएम इफेक्ट्स को नलीफाई करेंगे। तो सबसे पहले हम इंडिसेस को लिख लेते हैं लाइन में वन वन एंड वन, ठीक हो गया। तो अगर रेसिप्रोकल का इफ़ेक्ट नलीफाई करें, टेकिंग रेसिप्रोकल का इफ़ेक्ट नलीफाई करना मतलब उसको अगेन रेसिप्रोकल ले लेना, टेकिंग रेसिप्रोकल, तो वन का रेसिप्रोकल तो वन ही होता है, वन का इस वन का भी वन ही आएगा और इसका भी वन ही आएगा, मतलब इनके इन that case वो ही आ गया। तो सेकेंडली हम क्या करेंगे कि नॉर्मली हम क्या करते होते थे जब इंटरसेप्ट से हम जा रहे होते थे मिलर इंडिसेस में कि हम परमिटिव जो लेंस हैं उनसे डिवाइड करते थे। यहाँ पे क्या करेंगे, हम परमिटिव लेंस से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो लेट्स से जो परमिटिव लेंस हैं वो ए बी और सी हैं for X Y and Z, तो यहाँ भी हम मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइंग the permittive lens okay तो ए को वन से मल्टीप्लाई करेंगे बी को वन से सी को वन से तो वन वन है तो उस तरह का इफ़ेक्ट भी नहीं आएगा। तो यहाँ पे अब क्या है, इन्होंने ए बी सी की वैल्यू भी दी हुई है तो यहाँ पे आप इनको पुट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है? तो ए की जगह आ जाएगा six point six nine angstrom okay B की जगह आ जाएगा ten point eight six angstrom और सी की जगह आ जाएगा seven point one five angstrom ठीक हो गया। रेसिप्रोकल का इफ़ेक्ट नलीफाई किया बाय टेकिंग द रेसिप्रोकल फिर जो परमेटिव लेंस से हम नॉर्मली क्या करते थे डिवाइड करते थे, इसमें हम इन्वर्स करने के लिए क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है मल्टीप्लाई कर दिया ए बी सी से मल्टीप्लाई कर दिया, उनकी वैल्यूज़ को पुट कर दिया। अब देखते हैं कि एल सी एम इफेक्ट्स को ख़त्म करने की कोई नीड है या नहीं। तो उसके लिए इन्होंने क्या पहले से हमें बताया हुआ है कि जो जी इंटरसेप्ट है दोनों का, वो seven point one five angstrom है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो जी के करस्पॉन्डिंग इंटरसेप्ट यहाँ वैल्यू यहाँ पे न्यूमेरिकल आ रही है, वो seven point one five angstrom ही है, ठीक है? यहाँ पे उन्होंने बताया था ना seven point one five angstrom है अलॉन्ग जी एक्सिस दोनों प्लेन्स के लिए तो इसमें तो आ गई है, ठीक है, जो कि जी इंटरसेप्ट है भी। तो हेंस जो फाइनल अभी जो वैल्यूज़ मिली हैं वही इंटरसेप्ट्स के लिए करेक्ट हैं फॉर वन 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 plane ठीक है? क्योंकि जी इंटरसेप्ट यही आया एग्जैक्टली यही चाहिए था, अगर कोई एलसीएम इफेक्ट हमने किया तो ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो वो हमारे गिवन डाटा से फिर मैच नहीं करेगी। तो इसलिए हम यहीं पे स्टॉप करेंगे। और ये एक्स वाई और जी कंपोनेंट्स हैं for one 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 plane तो इसको आप कंफर्म भी कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक है? ये आप देख सकते हैं कि एल वन को इन्होंने एक्स इंटरसेप्ट का नाम दिया एल टू को इन्होंने वाई इंटरसेप्ट का और एल थ्री को उनको जी इंटरसेप्ट का नाम दिया। तो अभी हम ये जो सेकंड प्लेन है वन टू थ्री उसके लिए देखते हैं कि आ, क्या इंटरसेप्ट्स आते हैं। So next is one two and three ये इंटरसेप्ट्स हैं हमारे पास वन टू थ्री सॉरी ये इंडिसेस हैं हमारे पास। अब इनसे हमने इंटरसेप्ट्स फाइंड आउट करने हैं। uh, तो यहाँ पे हम नंबर्स को लिख लेते हैं वन टू एंड थ्री ठीक है? सबसे पहले ये है एच के एन एल एंड रेसिप्रोकल लेते हैं इसका टेकिंग रेसिप्रोकल टेकिंग आप खुद लिख दें। अच्छा मैं भी लिख देती हूँ। टेकिंग रेसिप्रोकल तो वन का इन्वर्स लेंगे तो वन ही आएगा। टू का इन्वर्स क्या होगा? वन ओवर टू थ्री का वन ओवर थ्री ठीक हो गया। तो सेकेंडली अब क्या करना है हमने कि परमेटिव जो लेंस है उनसे मल्टीप्लाई करना है मल्टीप्लाइंग विद परमेटिव लेंस ठीक है। तो फर्स्ट वाले को एक्स वाली से सेकंड वाले को वाई वाली से, जैसे कि आपको पता है। तो ये इस तरह से सिचुएशन बन जाएगी। अब इनकी वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं। ए बी सी की सेम ही वैल्यूज़ हैं जैसे पहले थी, क्योंकि क्रिस्टल सेम है। तो ये है हमारी वैल्यूज़ ठीक हो गया। और seven point one five angstrom divided by three अब अगर आप देखें तो इस प्लेन ने भी यहाँ पे इन्होंने बोला if both the planes cut and intercept 7.15 angstrom along z axis, दोनों प्लेन्स का जो जी इंटरसेप्ट है वो यही है, ठीक है, दोनों का यही था, तो इसका भी जी इंटरसेप्ट 7.15 ऑंगस्ट्रम आना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे थ्री तो डिवाइड हो रहा है तो ये तो उसको चेंज कर देगा। तो एलसीएम इफेक्ट को यहाँ पे हम ख़त्म करने की कोशिश ऐसे करेंगे कि थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, कर देंगे तीनों से सच दैट इसका जी इंटरसेप्ट 7.15 ऑंगस्ट्रम ही आएगा, ठीक है। तो मल्टीप्लाइंग बाय थ्री, ठीक है, तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमें जो डाटा गिवन है उसको सेटिस्फाई करना चाहिए ये। तो ये हम ऐसे कर देंगे कि थ्री से सबको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री कैंसिल आ जाएगा, तो ये seven point one five angstrom ही आ जाएगा जो आना भी चाहिए था, जी इंटरसेप्ट यही आना चाहिए था। तो अब इसको सॉल्व करें और जो रिजल्ट्स हैं वो मैं अब यहाँ पे लिखती हूँ, मैंने पहले से सॉल्व किया हुआ है। Twenty point zero seven angstrom ये आएगा और sixteen point two nine angstrom ये आएगा और seven point one five angstrom ये वाला आएगा, ठीक है। तो ये एक्स इंटरसेप्ट, ये Y intercept and this is Z intercept for the plane one two three in a barium chloride crystal, ठीक है। तो इस तरह से ये दोनों प्रॉब्लम्स हमारे सॉल्व हो जाते हैं, ओके। तो यही इसका आंसर था और प्रीवियस का भी। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं।